प्रेंट्स माइसेफ डॉक्टर सेले सिंग आई वन्स अगें विलकम यू आल इन आवर यूट्यूब चैनल होंपैथी इन इजी वेड फ्रेंट्स होंपैथी में कुछ ऐसी मेडिसिंस हैं जिनकी प्रूबिंग या तो बहुत कम हुई है या जिनका प्रभाव छेत्र है वह होंपैथ्य हम Уपैथि में है इनका उपयोग हम बहुत बहुतरीं तरीके से करते हैं लेकिन वहां और फरकते हैं तो हम दर नके कि हार्ट के किन रोगों में किन लक्षडों के आधार पर काद्म करती है इस वीडियो लेक्चर में हम उनहीं के बारे में डिसकस करेंगे तो आइए हम जानते हैं कर्यटेगस के बारे में फ्रेंट वो हर्ट जो होता है वो मांसपेशी का बना हुआ एक structure होता है और इसका जो सबसुआ important काम है या यह कहें जो इसका एक ही काम है वो यह है कि हमारे सरीर को blood pump करना यह हमारे सरीर में blood को pump करता है और जिससे हमारे सरीर को blood मिलता है और हमारी जो physiology है वो रोज मररा की जिन्दधी हम चलाते हैं लेकिन कुछ conditions ऐसी आती है जहां पर हमारा heart जो है वो उतना blood नहीं दे पाता जितना blood हमारे सरीर को जडरुवत होती है बिलकुल इसी condition पर जो है क्रेतेगस की जरुवत पड़ती है ऐसी condition को हम heart failure कहते हैं में जहां पर की हमारा जो हम्त होता है वो अतना भ्लड नहीं पंप कर पाता जितना हमारे सरीर को जरूद जोती है ऐसी तमाम सारी कंडिशन्स होती है उन्हें कुछ काडिय है यतनी हीमोग्लोबिन चाहिए होती है उतना नहीं मिल पाता है ऐसी कंडिशन होती है जो इसे मायोकार्ड डिजीज है या वाल्वियूनर डिजीज है ऐसी तमाम सारी जो है वो कार्डिक डिजीज या फिर ऐसे कुछ एक्व्ट इंफेक्शन हो सकते हैं अब हम बात करेंगे कि इन कंडिशन में कौन सा सिम्टम आता है जिसके आधार पर हम क्रेटेगस का सेलेक्शन करते हैं ऐसी कंडिशन में जब हमारी बॉड़ी को जितनी ब्लड की रिक्वायर्मेंट है उतना ब्लड नहीं मिल पाएगा उस समय आप खुद ही सोचिए कि हमको क को कदम चलने के बाद हमारी साथ पूल सकती है या फिर हमको जो है इस उंप्ण आ हो सकती है उज्जन घवराठ हो सकती है त्जहांपर कि हमारे हाथ पैन में जो है वो एलίνे इन नीले हाथ-पैर के उंगलिया होती है नगोठे वहांपर वो laughing कीविली हो जाते हमारा सरीर जो है वह वा सब्सक्राइब कर ले करके अगर को ई पेशेंस आता है तो हम एक बार में एक बार यह सोच सकते हैं कि ये किसी कार्डीयक कंडीशन की तरफ इसारक कर रहा है लेकिन जो क्रेड़ेगर्स का सबसे महत पोल लक्षण है जो इसका की नोट लक्षण है वो यह है कि जरासा एक्जर्शन के बाद अगर सांस पूल जाती है मरीज कहता है कि डाक्षा वैसे तो मुझे कोई दिक्कत नहीं होती मैं सो रहा हूं बैठा हूं मुझे कोई समस्षा नहीं है विल्कुल ठीक से रहता हूं लेकिन अगर मुझे दो कतम भी चलना पड़े मुझे बैठ से अगर बात्रूं टब जाना पड़ता है तब भी मेरी सांस इतनी जाद़ पूल जाती है इतनी जाद़ पूलने लगती है कि मुझे वहाई पे बैठ जाना होता है तो ऐसी जो condition होती है वो क्रेटेगस के लिए सबसे महत्पूर है यही क्रेटेगस का screen wound लगछण है और यही क्रेटेगस यहाँ पर use होती है इसके अलावा अगर हम इस patient का हम लेखते हैं उसका pulse चेक करते हैं तो pulse उसकी जो है वो उसका volume बहुत कम हो जाता है pulse बहुत तेरी से चलती है accelerated pulse होती है और बीग pulse कम बारूं के साथ accelerated pulse और intermittent pulse या irregular pulse होती है तो हम यह क्रेटेगस का एक indication मान सकते हैं दूसरी condition होती है इसका बीपी कम हो जाता है अगर हम patient का बीपी चेक करते हैं खास करके ऐसे मरीजियों में जो उनको बाहुत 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 कर आता है या वह complaint करते हैं चाहें वो किसी भी एज में हो डग सब चकर बहुत आ रहा है और उसका बीपी जो है वो कम है 100 by 70 है 90 by 60 है ऐसी condition है तो वहां पर क्रेटेगर्स का उप्योग किया जा सकता है ऐसे condition में क्रेटेगर्स जो है वो हमारी heart के muscles को और strong करके और उसका cardiac output और बढ़ा देती है जिससे की हमारा बीपी मेंटेन हो जाता है तो अगर pulse में जो है slow pulse है उसका volume कम है sorry accelerated pulse है उसका volume कम है औ और weak pulse है या फिर उसका blood pressure कम है तो ऐसी condition में जो है वह बहुत अच्छे तरीके से काम कर सकती है तो यह तो हो गया जो है कुछ cardiac characters इसके साथ में एक और बहुत important lecture है वह है कि left side में clinical से नीचे जो है chest का जो area होता है या left shoulder में अगर pain हो रहा है और जो की अगर exercise से बढ़ जाता ह है जड़ा से दो कदम चलने से यह pain बढ़ जाता है या फिर यहां पर heaviness महसूस हो रहा है या discomfort महसूस हो रहा है जिसके साथ anxiety है और insomnia है और तो ऐसी condition में क्रेटेगर्स का बहुत बहुत अच्छा action हो सकता है बहुत अच्छा रोल हो सकता है इस नीद ना आने की विमारी हैं बहुत जादा वह जड़ा जड़ा से बात पर चिर जाते हैं के चिरा पर बहुत जादा होता है तो यह क्रेटेगर्स का बहुत important लक्षण है बहुत महत्तों लक्षण है ऐसी insomnia में भी नीद में क्रेटेगर्स की कुछ बूंदे उसको normal sleep की तरफ ले जाएंगी और केव हमारा heart failure के बारे में हो गया जो दूसरी condition है जहां पर क्रेटेगर्स का उप्योंग बहुत अच्छी तरीके से किया जा तकता है वह है यह आज की condition है यह बीमारी बहुत तजी से बढ़ रही है सामानी बोल्चाल की भासा में हम इसको blockage कहते हैं लेकिन इसमें क्या होता है कि जो हमारी arteries है arteries की जो wall है उसमें एक तो जो है एज के साथ साथ उसमें उसकी जो flexibility है जो elasticity है वो कम हो जाती है जिसकी वो जैसे वो उसके जो फूलने और पिचकने की जो capacity होती है वो प्रभावित होती है दूसरा उसमें cholesterol deposition होता है और उसकी जो आइनर जो surface है जो यह अगर हम और रफनिंग हो जाती है तो जब वहां से plateless टकराती है तो वहां जो है plateless फट जाती है और ब्लड का ठक्का बनने के chances होते हैं यहीं ठक्का अगर कुरोनरी आर्ट्री में जाज़त के deposit हो जाता है तो कांडिय करेस्ट की condition हो जाती है या एंजाइना होता है तो ऐसी conditions को भी कि यहां अब से यह Oregon वह खटा देती है क्योंकि यह जो है जो हमारी जो आर्टारी है उनकी वाल फे जो भी death reaction को जहाँ क्यरसिशन हो और से सारई हैं को यह कृश्क्रिका पर सब्सक्र bei Shit और क्रस्टेसियस जो क्रस्ट डिपोजेशन फ्राम आर्ट्रीयल वॉल्स तो इस तरीके से जो इसको हम कहते हैं कि जो धमनियों में ब्लॉकेज आ के वहां से जो है वह लिए वह बहुत आसानी से कुछी दिनों में वहां से जो है उस दिपोजिशन को हटा करके और आर्टी इसको नॉर्मल कर देती है यह भी क्रेटेगस का बहुत इंपॉर्टन जो है वह वर्क है जिसका हम उप्योग कर सकते हैं इसके बाद कुछ और कंडिशन है जैसे एक हैड अग एक तरीके का खास हैडेक होता है इसमें क्रेटे प्रेटेगस का जो है रोल बहुत अच्छा है लेकिन यहां यह बात ध्यान रखने की है कि ऐसी कंडिशन वह जो है सर्भाइकल स्पांड लाइटिस में भी हो सकती है कैसे हम डिफ्रेंसियेट करेंगे दोनुं कंडिशन को अगर यह सर्भाइकल इस पॉन्ट लाइटिस है तो अगर पीछे दर्ट के साथ वह टाइगो कंडिशन कर रहा है पेशन और यह सर्भाइकल स्पांड लाइटिस है तो वहां पर उस पेशन का जो ब्लेट पिसर है वह नॉर्मल होगा या या ऊपर होगा लेकिन अगर जो है यह क्रेटेगस वाली कंडिशन है तो वहां पर जब उसका पल्स और बीपी देखेंगे तो बीपी कम होगा लगर लो बीपी के साथ में और वर्टाइगो है तो ऐसी कंडिशन में क्रेटेगस बहुत अच्छी मेडिसिन है और इसकी कुछ डॉप्स जो है वह वीपी को भी नॉर्मल कर देंगी हैडेक और वर्टाइगो को चकर को भी वह संपिक कर देगी तो यह वह वह बहुत अच्छा यहां पर पर कर सकते हैं अगला सीज्वराइस में जूए हैं वहाँ पर बहुत जादा प्रस्पारेंस होता है और कई बार जो हैं वहां पर बहुत सारे फुन씨 या वायल या इजिक्सिज सिया चवाब या दे देखने को मिलते हैं तो अगर बहुत जादा परसपराइव 예anca के साथ इसंपयोग में ला सकते सिंपते बच्चों में डाइबीटी में धूस्त का उपयोग देखने को मिला है इसके साहत में है पर ब्रह रहे है तो और रहा है पर्लस Πाटbn सनट में भी हम क्टेगास का तो यह तो रही रहे कुछ बाते हैं जिनके आधार पर हमस्का उप्योग कर सकते हैं अब एकर हम समराइश करने की बात करें तो उसमें के वर इतना चाहएंगे अन्तीम में की रहने के हाट की मसल्स को डून करता है और इस का हरने के साथ में वो हमारे जो हार्ट है उसकी pumping capacity को बढ़ा करके cardiac output बढ़ाता है इससे हमारे सरीर को जितने blood की requirement है वो हमारे सरीर को मिलती है और ऐसी condition ये क्रिया करके ये हमको heart failure से बाहर निकालती है इसमें इसका जो सबसे important लक्षण है वो ये है कि दो कदम चलने से अगर सांस फूल जाती है जिसको एक्जर्शनल इसनिया कहते हैं तो ऐसी condition अगर है वहां पर क्रेटेगस बहुत अच्छी तरीके से काम करती है उमीद है मित्रों कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको आप और आगे जो है वह सेयर करिए ताकि और लोग भी इसका लाव ले सके चैनल को अगर अगर आप भी तक आप आप में सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लिजिए साथ बेल आइकॉन को प्रेस कर लिजिए जिससे आने वाले दिनों में जो भी वीडियो मेडियो मेडियो से समद्दित चैनल पर आएं वह आपको सबसे पहले मिल जाए धन्यवाद